आपका फिर से एक और नए वीडियो से मेरे तो यह वीडियो मैं कुशिश करूँगा बहुत अच्छा आपको बढ़ लगे और अच्छा बनाने की करूँगा आज का जो वीडियो बनाने का जो भलोग बनाने का हुमारा मसला है वो है बानिहाल फोर लाइन अशर्लामर के आपके साथ इसके पार्किंग बनाई हुए बहुत ज्यादा टूल पला जागे पीछे चितने भी बहुत ज्यादा पार्किंग बनाई या कुशिश करें कि पार्किंग दिखा रहेंगी अगर इसे हम लाइनों से माना जाए इस एरिया को एक दो तीन चार चार लाइने है यह आठाट लाइन आठाट लाइन इसमें गाडिया रहेंगी तो मुझे जहां तक लगता है कि काफी हद तक प्रक वाले जो है चेन की सास लेंगे यहां आके रुकेंगे और अपना जो भी आगे का सफर होगा यहां से आगे तैय करेंगे यहां आगे टोल पलाजा है हम आगे का भी आपको व्यू दिखाएंगे टोल पलाजा का भी तो पुशिश करेंगे कि आपको टोल पलाजा भी दिखाने की लेकिन फिलहाल जो है फिलहाल हम यहीं पर यहीं का जो हमने पार्किंग बोला था लेकिन थोड़ा सा मैं आपको एक बात बताओं और के हम रहा हूं तो हमने लगबख हर जगा देखिए जब जहां पर भी सड़कों का तामीर तामीर होती है सड़के तो इसमें जो है कि लोगों का बहुत ज्यादा नुक्सान होता है उसके बाद उन्हें कोई फाइदा नहीं होता उस चीज़ का और हर जगा ग्रोंड की तामीर स सब्सक्राइब होता है हमारे बच्चे जो खेलते हैं पहाड़ों में खेलते हैं तो कहीं खेद मिल जाए चावल का खेद मिल जाए उस पर अपना टेलेंट वेस्ट करते मेरे हिसाब से क्योंकि अगर ग्रोंड होते तो बाहर से भी लोग आएंगे उनको सपोर्ट करेंगे लोग इसकी तरफ जाएंगे खास्तों लागडाउन के दोरान पढ़ाई तो होनी रही लोग बच्चे अलाग अलाग तरदों में चलेंगे और अगर ग्रोंड वगेरा होते हम नहीं बोलते हैं कि आप खाली किरकर ग्रोंड दो या फुटबॉल बड़े-बड़े ग्रोंड ज्यादा लंबाना हो जाए और मैं दोस्तों यहीं बोलूँगा कि अगर आप वीडियो अच्छा होएंगे तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना है उससे क्या होगा कि जब भी मैं नई वीडियो आप तक पो जाओंग और आप तक तुरंट आजाएगी वो करीब 20-30-50 किलमेटर के दूर आसपाथ एक गोंड भी बनाया जाए तो उससे हमारे युवा के जो युवा पीड़ी है वो खेले के कोदे के फिटनस में फिट रहेंगे क्योंकि आगे की जो कमाने उनके ही हाथ में होगा है खुदा हाफिज अब नद्यार रखे